So hi what's up guys, कैसे हो आप सभी। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने स्मार्टफोन के माध्यम से, जैसे आपका किसी भी कंपनी का स्मार्टफोन हो सकता है, कोई वेरी नहीं करता, अगर आपका smartphone as a factory reset हो गया है, एज अ डिलीटेड हो चुका है, आप factory reset मोबाइल के डेटास को रिकवर करना चाहते हैं, वापस लाना चाहते हैं, तो आप हमारी ये वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखें। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि factory reset से डिलीट हुए मोबाइल डेटास को किस प्रकार रिकवर किया जाता है। हमारी कुछ गलतियां हो सकती है, किसी भी कारणवश अगर हमने factory reset कर दिया था, हमें मालूम नहीं था और हमारा काफी इंपॉर्टेंट डेटा था, काफी इंपॉर्टेंट डेटा था जो एज अ डिलीट हो गया है और हम अपने डिलीटेड डेटास को एज अ रिकवर करना चाहते हैं, वापस लाना चाहते हैं, तो वे कौन से मेथड है, वे कौन कौन से तरीके हैं जिनके माध्यम से हम अपने डिलीट हुए डॉक्यूमेंट्स को, डिलीट हुए कॉन्टैक्ट्स को, डिलीट हुई जो भी एवरी डिलीट हो चुका है factory reset से, उसे रिकवर करें। अगर आप ये सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो आप हमारी ये वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखें। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है, अच्छी लगती है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इन वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के पास शेयर जरूर करें, क्योंकि हम हमारे चैनल पर ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस, नॉलेजेबल वीडियोस, ज्ञानवर्धक वीडियोस पर डे लाते रहते हैं जो काफी ज्यादा काम की रहती है। तो आप हमारे चैनल पर इन वीडियोस को कंप्लीटली जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के पास वीडियोस को जरूर पहुंचाएं। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
दोस्तों आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, आपको हमारा स्मार्टफोन साइड पर नजर आ गया होगा। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने स्मार्टफोन के माध्यम से डिलीट हुई है ना, डिलीट हो चुका है कुछ भी एज अ factory reset से, और आप उन डॉक्यूमेंट्स को रिकवर करना चाहते हैं, वापस लाना चाहते हैं, तो आपको मैं कुछ स्टेप्स, कुछ सजेशन, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताने वाला हूं जिनके माध्यम से आप अपने डिलीट हुए कंटेंट को, डेटास को एज अ रिकवर कर सकते हैं। अगर आप ये सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो यार ये वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखें। तो चलिए, आपको अपने स्मार्टफोन पर आप आ चुके होंगे, जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो यार स्मार्टफोन के माध्यम से देख रहे हैं, और आपको कुछ भी एज अ रिकवर करना है तो स्मार्टफोन पर आपको जाना होगा। लेकिन मैं आपको एक सजेशन बता देता हूं, वीडियो को पहले कंप्लीटली देख लें, बाद में मोबाइल में ट्राई कर सकते हैं, या अदर मोबाइल में आप वीडियोस को देखें, दूसरे मोबाइल में आप ट्राई कर सकते हैं। ठीक है, सेम टू सेम स्टेप से कोई चेंजेस का काम नहीं है। ठीक है, अब आपको दोस्तों अपने स्मार्टफोन पर जाना है। स्मार्टफोन के अंदर आपको क्या करना है, यहां एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है क्या, सेटिंग्स का। जी हाँ दोस्तों, सेटिंग, वो वाली सेटिंग नहीं, ये सेटिंग वाली सेटिंग है, यानी मोबाइल के सेटिंग्स है। इसमें आपको कुछ मोबाइल की सेटिंग होती है, छेड़े ना, काफी मोबाइल बिगड़ सकता है, काफी कुछ ऐसी सेटिंग्स होती है इंपॉर्टेंट, उनको छेड़ने से मोबाइल में कुछ खराबियां आ सकती है, लेकिन आपको ऐसा काम नहीं करना है। ठीक है ना, कुछ इंपॉर्टेंट मैं आपको बताने वाला हूं, उनको ही यूज में लेना है। इसके लिए आपको अपने स्मार्टफोन पर जाना है, सेटिंग्स पर आपको ऐसे क्लिक कर देना है, सेटिंग पर ही आपको क्लिक करना है, मोबाइल सेटिंग पर।
क्लिक कर दिया है आपने। इसके बाद दोस्तों आपके पास आपका स्मार्टफोन कुछ इस टाइप के वेरिएंट में हमारे पास शो हो रहा है, वैसा हो गया होगा लेकिन आपके में नहीं हुआ है, मैं जानता हूं, क्योंकि जैसा मैं सैमसंग का मोबाइल यूज कर रहा हूं, आप शाओमी का, रेडमी का, एम आई का मोबाइल यूज कर रहे होंगे, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए आप किस ब्रांड का स्मार्टफोन यूज कर रहे हैं। I think आने वाले समय में मैं, मैं वो पर्टिकुलरली एक ब्रांड बाई करूंगा, जैसे आप Xiaomi, Redmi, M I, Poco, Oppo जो भी कर रहे हो उसका एक ब्रांड सजेस्ट करिए और उसी के ऊपर पर्टिकुलरली हर एक सजेशन वाइज आपको मोबाइल ऐप इंपॉर्टेंट चीज़ों के ऊपर वीडियोस बनाकर आपको डायरेक्टली पूरा सजेशन दे दूंगा। तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। चलिए हम सैमसंग का यूज कर रहे हैं, आपके सैमसंग की सेटिंग्स नहीं भी आ रही होगी, आप शाओमी कुछ भी Xiaomi, M I, Poco, Oppo, every Motorola जो भी कुछ यूज कर रहे हैं आप, तो आपके में क्या आ रहा होगा, बैकअप एंड रिस्टोर का ऑप्शन, ठीक है, बैकअप एंड रिस्टोर का ऑप्शन। लेकिन सैमसंग में क्या आता है, आपको यहां पर जाना है, यहां एक ऑप्शन मिल जाता है अकाउंट्स एंड बैकअप का। अकाउंट्स एंड बैकअप पर हमें क्लिक करना होता है। मैंने पहले बता दिया अकाउंट्स एंड बैकअप के अंदर यहाँ क्या ऑप्शन आ रहा है, देखिए दोस्तों बैकअप एंड रिस्टोर का। यही टॉपिक मैंने ये सजेशन मैंने आपको पहले ही सजेस्ट कर दिया है कि आपका मोबाइल अगर अदर ब्रांड का है, अदर कंपनी का है, तो आपके में डायरेक्टली बैकअप एंड रिस्टोर का ऑप्शन आ रहा होगा। किसी में काफी अंदर जाने के बाद आता है, किसी में बाहर की तरफ आ जाता है। जहां भी आ रहा हो आपको बैकअप एंड रिस्टोर पर क्लिक कर देना है, ठीक है। हाँ जी भाई, क्लिक कर दिया है। अब आपके सामने यहाँ क्या आ रहा है, यहाँ आपके सामने कुछ ऑप्शंस आ रहे होंगे जैसे हमारे पास आ रहे हैं, दिख रहे हैं आपको यहाँ पर वो आ रहे होंगे। यहां ऊपर आ रहा है आपके पास backup your data, restore data. नीचे की तरफ आ रहा है गूगल अकाउंट, यानी गूगल अकाउंट पर अगर आपका बैकअप, देखिए मैं आपको एक एक्सटर्नल सोर्स आज के इस वीडियो में बता रहा हूं। आने वाले समय में अगर आपको गूगल के माध्यम से अगर आप अपने डेटा को एज ए रिस्टोर रिकवर करना चाहते हैं तो वो स्टेप भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आने वाले वीडियोज में। इसमें करना क्या है दोस्तों, नीचे की ओर आपके सामने एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है external data transfer, external storage transfer, ये इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। लेकिन आपको इस पर क्लिक करने से पहले यहां पर, क्योंकि हमें अगर अपना डेटा को लेना तो आप सैमसंग से ले सकते हैं, लेकिन एक्सटर्नल पर हमें क्लिक करना है। मैं आपको सजेशन कर देता हूं पहले दोस्तों, सैमसंग का मोबाइल सैमसंग का क्लाउड सर्वर देता है, शाओमी का शाओमी एम आई का क्लाउड सर्वर देता है, ओप्पो का ओप्पो कंपनी अपना खुद का अलग क्लाउड सर्वर देती है। आप जिस भी ब्रांडेड कंपनी का एज अ मोबाइल यूज करते हैं तो हर एक कंपनी पर्टिकुलरली अपने कस्टमर्स को एक क्लाउड सर्वर प्रोवाइड कराती है। उसी क्लाउड सर्वर के अंदर आपका डेटा एज ए स्टोर होता है, समझ गए, स्टोर होता है। अब आपके सामने हमें तो भैया क्लाउड सर्वर की जरूरत है, does not use for the cloud server, because हम अपने स्मार्टफोन में एस डी कार्ड यूज करते हैं, तो यार हमें क्लाउड सर्वर की जरूरत ही क्या है जब एस डी कार्ड की जरूरत है। तो यार तो एस डी कार्ड पर आपको क्लिक कर देना है। आज मैं इस वीडियो में एस डी कार्ड का थ्रू बता रहा हूं। अगर आप एस डी कार्ड यूज नहीं करते, आप एज ए क्लाउड सर्वर का यूज करते हैं, शाओमी, ओप्पो, कोपो को उन कंपनियों का करते हैं, तो उसके ऊपर मैं आने वाले कुछ समय में वीडियोज बना दूंगा। आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए और चैनल सब्सक्राइब कर लेते हैं तो आपको वैसे ही वीडियोज की इंफॉर्मेशन मिल भी जाएगी, लेकिन चैनल सब्सक्राइब कंप्लीटली जरूरी है यार, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। और आपका अगर ये इन सभी से नहीं जाते हैं, आप नहीं चाहते इन झमेले में नहीं पड़ना, केवल और केवल ओनली ऑन गूगल, जी हाँ दोस्तों, गूगल जीमेल, गूगल के माध्यम से अगर आप अपने डिलीट हुए डेटास को रिस्टोर एंड रिकवर करना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, मैं उसके ऊपर भी एक डेडिकेटेड वीडियोस बनाकर बता दूंगा। यहां पर आपको क्लिक कर लिया, यहां क्या आ रहा है, बैकअप एंड रिस्टोर का ऑप्शन। नीचे की ओर आपको रिस्टोरेबल बैकअप आ रहा है। यहां अट्ठाईस अगस्त का हमारा एक बैकअप था जब हमारा smartphone as a reset हुआ था, उस समय हमारा स्मार्टफोन का यहाँ ये बैकअप था। इस बैकअप को अगर हमें एज अ रिस्टोर करना है, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही हमारा डेटा जो है वो यहाँ शो होने लग जाएगा। शो होता है हम उसे डायरेक्टली यहाँ से रिस्टोर कर सकते हैं। इस प्रकार से आप अपना किसी भी टाइप का कंटेंट है, डेटा से अगर एज अ डिलीट हो गया है और आप उसे रिकवर करना चाहते हैं, सेम स्टेप को फॉलो करें। लेकिन एक दिक्कत आपकी आएगी थोड़ा समय के लिए, वो इंटरनेट की। इंटरनेट अगर आपका एज अ फास्ट है फास्ट है तो दिक्कत नहीं आएगी। अभी फिलहाल हमारे यहाँ पर क्या चल रहा है कि यो अपने जो डेटाज है उसकी डिस्कवरिंग कर रहा है। उसके बाद में अब यहाँ हमसे ऑप्शन मांगा गया है कि आप क्या चाहते हैं, क्या एवरीथिंग, एवरीथिंग, जी हाँ दोस्तों एवरीथिंग, कुछ भी कुछ भी, जी हाँ दोस्तों, आप अगर सब कुछ चाहते हैं तो ये सेलेक्ट करेंगे। लेकिन आपको केवल और केवल अकाउंट्स से रिलेटेड चाहिए, अकाउंट्स चाहिए, कॉल्स चाहिए, कॉन्टैक्ट्स चाहिए, एस एम एस चाहिए तो नेक्स्ट ऑप्शन। लेकिन आपको अदर ऑप्शन चाहिए तो आपको कस्टम पर सेलेक्ट करना है। ठीक है, कस्टम कर दिया भैया जी, नेक्स्ट कर देते हैं। नीचे नेक्स्ट पर हमने क्लिक करा। अब हमारे सामने काफी ऑप्शन आ चुके हैं, आपको दिख भी रहे होंगे साइड पर। यहां पर क्या इंपॉर्टेंट ऑप्शन है कि एक इंपॉर्टेंट चीज थी हमारी वीडियोज। यार हमें वीडियोज को ही as a restore and recover करना है, अदर चीजें is not use. Because अगर आप अपने एस डी कार्ड में वीडियोज को रिस्टोर करना चाहते हैं तो वीडियोज आ गई है, डॉक्यूमेंट को करना चाहते हैं डॉक्यूमेंट आ गई, ऑडियोज को करना चाहते हैं ऑडियोज आ गई, इमेज को करना चाहते हैं इमेज आ गई, screen shot screen mobile screen को करना चाहते हैं वो आ गया, सब कुछ आ गया। यार क्या चाहिए आपको? मुझे माना कि इमेज चाहिए, ठीक है, छोटी है इसलिए मैं ये कर रहा हूं, आपको जो भी चाहिए सेलेक्ट कर सकते हैं। मुझे कम वाला चाहिए क्योंकि मुझे इन चीज़ों की जरूरत ही नहीं है। रिस्टोर पर हमने क्लिक करा, क्लिक कर दिया भाई। क्लिक करते ही हमारा यहाँ से देखिए इन्होंने क्या बताया, निन्यानवे परसेंट एक मिनट के अंदर हमारा जितना भी कंटेंट था, डेटा था, वह सभी रिस्टोर्ड होने वाला है। निन्यानवे पॉइंट नाइन परसेंट हो चुका है, लेकिन एक मिनट में हमारा ये रिस्टोर हो चुका है। और इन्होंने बता दिया कि your data is the transfer and is been done, यानी आपका एक्सटर्नल सोर्स से जितना भी डेटा था वो एज अ डन हो चुका है और आपका जो भी डेटा था वो आपको रिस्टोरेबल हो चुका है, यानी रिस्टोर हो चुका है। अब मैं आपको बताने वाला हूं इन सभी स्टेप्स को फॉलो करके आप भी अपने डिलीट हुए डेटास को एज अ रिकवर करना सकते हैं, एज अ वापस ला सकते हैं। अगर आपके डेटास एज अ डिलीट हो गए हैं और आप अपने डिलीटेड डेटास को, डिलीटेड कंटेंट्स को रिकवर करना चाहते हैं, वापस लाना चाहते हैं, जो स्टेप मैंने आपको बताए हैं, जो तरीके मैंने आपको सजेस्ट करें, इनको फॉलो करते हैं तो आपको काफी ज्यादा बेनिफिट रहेगा। आप काफी हद तक अपने डेटास को as a restore and recover कर सकते हैं। दोस्तों ये जो टॉपिक्स मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूं ना, ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, लेकिन आज आपको इनकी अहमियत मालूम नहीं हो रही है। क्यों नहीं हो रही? क्योंकि आपके साथ वो दुर्घटना घटी नहीं है। कौन सी दुर्घटना? कि आपका कंटेंट डिलीट नहीं हुआ है। अगर आपका जिस दिन कंटेंट डिलीट हो जाएगा उस दिन आपको इन वीडियोस की अहमियत होगी, तब आप हमारे चैनल को, इस वीडियो को लाइक भी करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे, अगर आपने नहीं कराया तो। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो आप सभी दोस्तों का प्रेम पूर्वक दिल से हार्दिक धन्यवाद and thank you watching in this video. लेकिन अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं कराया तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए सबसे पहले और वीडियो को लाइक करिए, और ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए, नॉलेजेबल वीडियोस के लिए, ज्ञानवर्धक वीडियोस के लिए मिलते हैं आने वाली नेक्स्ट वीडियोस में, जिसमें काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स Important, informative, as a knowledgeable topics मैं आपको सजेस्ट करने वाला हूं जो काफी ज्यादा काम करेंगे। इसीलिए आप आने वाले हमारे चैनल की उन वीडियोस को कंप्लीटली जरूर देखें, उन नॉलेजेबल तरीकों को कंप्लीटली जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you watching in this video.
दोस्तों आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।